हिन प्यारे बिच्चों श्वागत है आपका अपके अपनी परिवार भारतवस क्लासिस में तो प्यारे बिच्चों कल चार अपरेल दो हजार चोबिस को क्लास फाइब का दो विसे का फाइनल एकजाम है पर्थम पाली में आपका हिंदी का फाइनल एकजाम होगा और दुद्ध्य पाली में आपका प्रियागरण अधियन यानि की EVS का फाइनल एकजाम होगा तो इस वीडियो में हम आपकी EBS में आने वाले questions very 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 important questions को करने वाले हैं most important questions से बच्चा आप सभी यहाँ पे इस वीडियो को पूरा देखिए और आपको प्रते एक प्रशन को note कर लेना है चली start करते हैं को से प्रशन है उसका सही उत्तर क्या है सभी बच्चे नोट करते चलेंगे देखिए बच्चा आपका कल के आने वाले प्रिक्ष्णों में से very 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 important questions है एक एक प्रशन आप note कर लीजे कल इसी से आपको प्रशन देखने को मिलेंगे और एक बात और हिंदी का जो very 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 important questions है मैंने upload कर दिया है आप उसे भी देख लीजेगा दे रखा है भुवाल भगत ने किस सब्ची की खेती की थी विकल्प है टमाटर, आलू, मतर या इनमे से सभी क्या होगा सही उत्तर जल्दी से बताएंगे बच्चा सही उत्तर एह होगा टमाटर, टमाटर की खेती की थी दूसरा यहाँ दे रखा है सर रोनार्ड रोज को किस छेत्र में नोबल पुरुषकार मिला था विकल्प है साहित, विज्ञान और प्रोधोगी की सांती या चिकिस्सा तो बताएंगे क्या होगा सही उत्तर विभिन देशों और महादेशों के मानचित्रों से बना प्रित्वी का मोडल क्या कहलाता है विकल्प है नक्सा, मानचित्र, मोडल या गलोब तो आप जानते हो बच्चा उसे मैंने कई बर करवाया है आपका विकली टेस्ट में भी यह प्रस्ण आया था सही उतर होगा गलोब यारी डी विकल्प एकदम सही है एक एक प्रस्ण अंपोर्टेंट है बच्चा आप नोट कर लीजे और बच्चा आपके लिए इतनी महनत इतनी तयारी करवाई जारी तो बच्चा आप एक वीडियो एक लाइक जरूर कीजे अपनी तरफ से इस महनत के लिए आप एक लाइक जरूर करेंगे दे रखा है ट्रेफिक लाइट का लाल रंग किस बात का संदेश देता है रुकने जाने इंतजार करने या इन में से कोई नहीं सही उतर क्या होगा जल्दी से बताएंगे बिल्कुल सही बच्चा यह रुकने का संकेत करता है ला रुकने का, हरा जाने का और पीला इंतजार करने का तीनों बाते आप याद रखिएगा धर्ती अंतरिक्च से किस रंग की दिखाई देती है पीली, हरी, नीली या इन में से कोई नहीं तो प्रित्वी का तीन चोथाई भाग जल से भरा है इसे लिए ये अंतरिक्च से नीली रंग की दिखाई देती है सी विकल्प एकदम सही उत्तर होगा जारखंड राज से होकर कौन सा राश्टिय राजमार्ग गुजरता है रिकल्प है राश्टिय राजमार्ग 32 राश्टिय राजमार्ग 22 राश्टिय राजमार्ग 21 या राश्टिय राजमार्ग 21 जल्दी से बताईए जल्दी से बताना आपको इसका उत्तर हाँ प्यारे बच्छों आप लोगों में से जितने ही बच्छे यदि आपके भाई बहन क्लास 1 में हैं 2 में हैं 3 में 4 में तुनके लिए BWC Kids भारतवस क्लासे का एक और परिवार है BWC Kids उसमें very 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 important questions लगातार अप्लोड कर दिये जाते हैं उसमें भी सांदर पढ़ाई होती है तो आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेंगे बताई यहां पर सही उतर क्या होगा जारखन से होकर कौन सा राश्टिय राजमार्ग गुजरता है तीस यहाँ पर देखे बच्चा बहुत सारे राज्टिय राजमर गुजरते हैं जैसे एनेच 18, 19, 20, 22, 23 तो यहाँ पर सही उतर होगा 23 ठीक है सात्वा प्रश्ण पलामु के नए किलो को किसने बनाया था राजा राम मोहन राए राजा सामंत राए राजा मेधनी राए या इनमे से कोई नहीं से उतरसी होगा राजा मेदनी राय प्रेम लता अगरवाल को भारत सरकार द्वारा किस पुरुषकार से सम्मानित किया गया भारत रतन, पदम वुभूसन, पदम सिरी या फिर इन में से कोई नहीं प्रेम लता अगरवाल को भारत सरकार के द्वारा कौन सा पुरुषकार मिला था ये जो प्रश्ण है ये भी आपको आया था विकली टेशन में पदम सिली मिला था याद रखना है प्रेम लता अगरवाल सबसे वयोवरिद है जो की माउंट एवरिष्ट में गई थी 48 वर्स इनकी आयो थी जब ये माउंट एवरिष्ट पर गई थी बेतला राश्टिय उद्जान किस जिले में हैं सही उतर होगा लातेहार जहां मधुमक्यों के जूंड में रानी मधुमक्य की संक्या कितनी होती है तो रानी मधुमक्य एक होती है एक नोट कर लेंगे मलेरिया रोग किस के काटने से होता है तो यहां नोट करेंगे मादा एनाफिलेज आप पूरा लिख सकते हो कि मादा एनाफिलेज के काटने से मलेरिया रोग होता है कौन कौन से वाहन बिना तेल के चलते हैं तो लिखेंगे साइकिल, बेल गाड़ी, घोड़ा गाड़ी ये जो वाहन है बिना तेल के चलते हैं भौतिक का नोबल पाने वाले पहले भारतिये कौन थे? उन्हें या पुरुषकार किसलिए मिला था? तो लिखेंगे सीवी रमन को रमन प्रभाव की खोज के लिए मिला था देखें, सीवी रमन को नोबल पुरुषकार का मिला था तो इन्हें आपको यहाँ पर बताना है कब इनके नोबल पुरुषकार मिला था? 1930 में इन्हें मिला था नोबल पुरुषकार शुर्मनी के केंदर का नाम क्या था तो टोड़ंग था ठीक है नोट कर लीज़े मच्छरों से बचने के उपाय को लिखे तो देखिए बहुती सांदार्षा मैंने उपाय लिखा है आप भी लिखेंगे मच्छरों से बचने के निवन उपाय है पहला पहला तो हम मचरदानी का परियोग करेंगे दूसरा जमे हुए जल गंदे जल में मिट्टी तेल का छुड़काव इसमें क्या होगा कि इसमें जो मचर के जो लारवा होंगे वे मर जाएंगे आज पास की जगा को साफ रखेंगे और अगला प्रस्ण है जंगल अधिकार कानून 2007 से आप क्या समझते हैं तो लिखेंगे यह वनवासी अनुशूचित जन जातियों और अन पारंपरिक वनवासियों को भूमी पर अधिक्तम 4 हेक्टेर का स्वामित्व अधिकार प्रदान करता है तो यह था आपको वहरी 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 इंपोर्टन कोशन्स आपके कल के विकली टेस्ट के लिए ठीके पिच्चा चलिए तो बहुत बहुत धन्नवाद थैंक यू झाल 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 झाल